A practical guide to English translation and composition by K P Thakur course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको दो सौ चालीस Hindi to English paragraph translation exercises solve करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो nine zero five one three seven eight seven one two में कॉन्टैक्ट करें। आइए स्टार्ट करते हैं। Translate into English passage one hundred fifty four of two hundred forty. सबसे पहले ये पैसेज आप पूरा देख लीजिए, ठीक है? वीडियो को आगे पीछे करके पॉज करके आप इसको कॉपी में पहले खुद से सॉल्व करिएगा। अभी संग संग मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा तो उससे आप मिला लीजिए, ठीक है? अगर आप चाहते हैं कि आपका अच्छे से इम्प्रूवमेंट हो तो पहले खुद से सॉल्व ज़रूर करिए। आइए सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। श्री लाल बहादुर शास्त्री का जन्म एक निर्धन परिवार में हुआ था। Shri Lal Bahadur Shastri was born in a poor family. उनकी पढ़ाई लिखाई अत्यंत साधारण ढंग से हुई थी। His education and writing was given in an extremely simple way. कभी कभी उन्हें नदी को तैरकर विद्यालय जाना पड़ता था। Sometimes he had to swim across the river to go to school. परंतु इन कठिनाइयों के बावजूद उन्होंने अपनी सच्चाई, ईमानदारी, कठिन परिश्रम और त्याग के द्वारा अपने को ऊंचा उठाया। But in spite of difficulty, elevated himself high by his truthfulness, honesty, hard work and sacrifice.
थोड़े समय तक ही वे प्रधानमंत्री रहे। He was the Prime Minister for a short time only. किंतु उस छोटी अवधि में ही उन्होंने संचार संसार को चकित कर दिया। But during that but during that brief period he surprised the world. ठीक है, ओके, यहाँ हमारा ट्रांसलेशन कंप्लीट हुआ। जो भी शॉर्ट फॉर्म वाले आपको सेंटेंसेस इसमें देख रहे हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। साथ साथ अपनी कॉपी में जो आप आंसर बनाए हैं वो भी आप लिखिएगा। मैं देखना चाहूँगा कि आप आ, किस तरह के सेंटेंसेस बनाते हैं। आइए वोकैबुलरी लिखते हैं। Hindi to English story translation exercise one hundred fifty four of two hundred forty vocabulary. जन्म बर्थ, निर्धन पुअर, परिवार फैमिली, पढ़ाई एजुकेशन, लिखाई राइटिंग, अत्यंत एक्सट्रीमली, साधारण सिंपल, ढंग वे, नदी रिवर, कभी कभी समटाइम्स, तैर स्विम, विद्यालय स्कूल, कठिनाइयों डिफ़िकल्टीज, परंतु बट, बावजूद इन स्पाइट ऑफ, सच्चाई ट्रुथफुलनेस, ईमानदारी ऑनेस्टी, कठिन हार्ड, परिश्रम वर्क, त्याग सैक्रिफाइस, ऊंचा एलिवेट, छोटी शॉर्ट, समय टाइम, किंतु बट, प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर, अवधि पीरियड, संसार वर्ल्ड, चकित सरप्राइज। ठीक है।